इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजामीन नेतन याहू ने सौधी अरब के शहजादे मुहम्मद बिन सल्मान के साथ मुलाकात की इस्राइली मेडिया की सुमवार को एक खबर में ये जानकारी दी गई है हिब्रु भाशा की मीडिया ने एक अग्यात इसराइली अधिकारी के हवाले से बताया है कि नेतन्याहू और इसराइली खूफिय एजंसी मोसाद के प्रमुक योसी कोहिन रविवार को सौधी शहर नियोम रवाना हुए थे जहां उन्होंने सलमान से मुलाकात की खबर के अनुसार सलमान अमेरिका की वदेश मंत्री माइक पॉम्पियो से वारता करने के लिए वहां मौझूद थे इसराइली प्रधान मंत्री की कारियाले से इस सम्बद में पूछे जाने पर कोई प्रतक्रिया नहीं दी गई है गई तलब है कि इसराइल ने हाल ही में दो खाड़ी देशों दहरीन और सन्युक्त अरब अमिरात के साथ समझाओते पर हस्ताक्षर किये हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें TV9 भारत वर्ष